हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने पढ़ाई में व्यस्त होंगे। तो आज का ये वीडियो आपने थंबनेल में ही देखकर जान लिया होगा कि आज का ये वीडियो पढ़ाई के संबंध में नहीं है, बट हाँ ये आपको जानना ज़रूरी है, जो आपको भी जानना चाहिए। हर नागरिक, देश के हर नागरिक को ये बातें पता होनी चाहिए कि कौन क्या कर रहा है, किस देश में क्या हो रहा है, हमारे देश में क्या हो रहा है। तो छोटी सी ये वीडियो होगी, बट इस पर हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि इजराइल और फ़िलिस्तीन में कौन सही है, किसका सपोर्ट करना चाहिए या हमें सपोर्ट ही नहीं करना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में यही डिस्कस होगा। थोड़ा सा ये छोटा वीडियो होगा, बट मैं इस पर आ, वीडियो नहीं बनाना चाहता था, परंतु मैं भी मजबूर हो गया तब जब मेरे जो वीडियो बनाता हूँ, ठीक है, तो कमेंट सेक्शन है, कमेंट सेक्शन में मैं कहता हूँ कि जो भी आपके प्रश्न हो वो आप पूछ लीजिए। तो उसमें क्या हुआ था कि बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो आ, लगे इसराइल और फ़िलिस्तीन में मतलब डिस्कस करने, अब बहुत लंबा उन्होंने डिस्कस किया। तो इस प्रकार कमेंट सेक्शन में भी आ रहा था, व्हाट्सएप पे भी बहुत ज़्यादा मैसेज आया कि सर आप थोड़ा सा इस पर एक्सप्लेन कर दीजिए, मुझे उतना नहीं पता तो आप भी थोड़ा सा बता दीजिए। तो देखिए मैं भी पूरा ओवरऑल नहीं बताऊंगा क्योंकि छोटा सा वीडियो होने वाला है, क्योंकि आप जानते हैं मेरा जो एरिया है यहाँ पे नेटवर्क की थोड़ी सी अभी प्रॉब्लम चल रही है, तो इसलिए मैं ऊपर ऊपर ही बताऊंगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, थोड़ा सा आप समझ जाइए कि कौन सही है, ठीक है। मैं किसी का सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ, क्या सत्य है वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो ये वीडियो आ, ऐसा नहीं है कि मैं किसी का सपोर्ट कर रहा हूँ। देखिए एक है इजराइल, एक देश है, एक है फ़िलिस्तीन। आप जान रहे हैं कि इसमें क्या हो रहा है, इस पर मतलब इसराइल और फ़िलिस्तीन में के बीच क्या हो रहा है, आक्रमण हो रहा है, प्रहार हो रहा है, युद्ध हो रहा है, ठीक है, ये बात आपको पता है। अब आता है सबसे पहले थोड़ा सा हम बेसिक बात कर लें तो देखिए इसराइल और फ़िलिस्तीन में अभी से लड़ाई नहीं है, बहुत ही पहले से लड़ाई हो रहा है, ठीक है, बट अभी फिर से शुरू हुआ है, बीच में रुक गया था फिर से शुरू हो रहा है। तो ये जैसे पाकिस्तान और इंडिया में होता है, ठीक है, कभी होता है फिर से रुकता है फिर से होता रहता है, ठीक है, तो इसी प्रकार उन दोनों के बीच में भी होता रहता है। जैसे यहाँ पर भी दुश्मनी आ, इंडिया पाकिस्तान में मतलब होता ही रहता है, ठीक है, आ, क्योंकि पाकिस्तान वाले वैसे करते भी हैं, ठीक है, तो ये बात है। तो अब आता है इसराइल और फ़िलिस्तीन में कौन सही है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बेसिक बात कर लेंगे कि सर इसराइल और फ़िलिस्तीन की आबादी कितनी है। तो यदि हम इसकी आबादी की बात करें तो इसकी इसराइल की आबादी है लगभग 90 लाख, ठीक है जी, 90 लाख हमने समझ लिया कि इसराइल की आबादी 90 लाख है। फ़िलिस्तीन की आबादी की बात करें तो इनकी आबादी है 20 लाख, लगभग 20 लाख, ठीक है जी, इतना हमने समझ लिया। अब हम डिस्कस ये हमें करना है कि ये हमने समझ लिया। अब आता है दूसरी बात कि सर इसमें ताकतवर कौन है, कौन है ताकतवर। तो यदि हम इनकी शक्ति पे बात करें ना, तो ऐसे भी आप देख सकते हैं कि जनसंख्या अधिक है तो इसकी शक्ति क्या होगी, अधिक होगी, ठीक है।
इसकी शक्ति क्या है, अधिक है। और इनकी जो शक्ति है मतलब आ, मजबूत देश है, इस तरीके से भी हम समझ सकते हैं कि इनकी जो शक्ति, इनकी जो पावर है वो इसराइल की तुलना में तो मुझे लगता है कि कम है, ठीक है। मैं कह नहीं सकता कि कम है, ठीक है, ऐसा कहना उचित नहीं होगा, बट आप भी सोच सकते हैं कि 90 लाख और 20 लाख में तो शक्ति इनकी तो कम ही है, ठीक है। तो ओवरऑल मैं किसी का कष्ट नहीं पहचाना चाहता, बस मैं बता रहा हूँ कि वास्तविकता में क्या है, ठीक है। तीसरी बात ये करें कि सर इजराइल में कौन कौन रहते हैं और फिलिस्तीन में, तो देखिए इजराइल में लगभग जो होते हैं वो यहूदी रहते हैं, ठीक है जी, यहूदी रहते हैं। और जो फिलिस्तीन है ये मुस्लिम इसमें रहते हैं, ठीक है, या मुसलमान भी आप कह सकते हैं। तो ये तो सबसे पहली बात आपने इतना समझ लिया। अब आता है कि सर इस इन दोनों में लड़ाई क्यों हो रही है, ये भी हम जान लें, ठीक है, इतना तो हमने बेसिक समझ लिया। अब आता है लड़ाई इनके बीच में क्यों हो रही है, तो ये लड़ाई अभी से नहीं, बहुत पहले से ये स्टार्ट हुआ था, ठीक है, बीच में रुकता है फिर से होता रहता है। ये लड़ाई तब से शुरू हुआ जब आ, हिटलर, आपने नाम सुना भी होता होगा, तो हिटलर क्या कर रहा था, यहूदियों को, जो भी यहूदी थे उनको सभी को मार रहा था। तो उस समय पर क्या था, इजराइल तो देश था नहीं उस समय, फिलिस्तीन था, तो यहूदी जो थे उनको मार रहा था। तो हिटलर एक, यहूदी जो थे वो भग रहे थे, तो भग कर क्या किए इन्होंने, आए फिलिस्तीन में, मतलब फिलिस्तीन में, मतलब ये जब यहूदी भग रहे थे तो फिलिस्तीन जो देश था ये सपोर्ट किया। किनका सपोर्ट किया, यहूदियों का साथ दिया, यहूदियों का कि आप आइए हमारे देश में रहिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आप रहिए, अपने अच्छे से काम कीजिए, ठीक है। तो फिलिस्तीन वास्तविकता में यही है कि फिलिस्तीन ने यहूदियों को क्या दिया, रहने का जगह दिया। अब इनकी थी आबादी अधिक, ठीक है, उस समय भी आबादी अधिक थी, आ, इनकी थोड़ा से कम थी, ठीक है। तो ये क्या हुआ कि वास्तविकता में तो रियलिटी यही है कि ये जो है, ठीक है, अब क्या हुआ, अब तो सोच लिए थोड़ा सा वहां तक जाइए, अभी के क्या हालात हैं। देखिए इजराइल को फिलिस्तीन ने, मतलब फिलिस्तीन ने इजराइल को रहने का जगह दिया। अभी में हालात ये है कि अभी अभी के हालात आप सुन के हैरान हो जाएंगे अगर आप थोड़ा सा नहीं जानते होंगे तो। अब क्या है कि फिलिस्तीन को रहने के लिए इजराइल का सपोर्ट चाहिए, मतलब इजराइल अब कह रहा है कि आप इतने एरिया में रहिए, ठीक है, आ, जो इनको एरिया एक दिया गया था तो उस एरिया में रह रहे थे। तो सबसे पहले ये बात आती है कि सर इन दोनों में गलत कौन है। तो देखिए जब कहानी है कि जब ये इनको सपोर्ट कर रहे थे, मतलब ये फिलिस्तीन जो है ये रहने को इनको जगह दिया। अब ये क्या कहिए, जब ये गए तो धीरे धीरे नहीं होता है कि अपने एरिया को बढ़ाना, वैसे ही इनकी जनसंख्या अधिक थी तो ये अपने एरिया को बढ़ाते गए, डेवलप करते गए और इन्होंने आ, कुछ विकसित कर लिया अपने आ, जो क्या था फिलिस्तीन को। उसके बाद इसका क्या हो गया, बंटवारा हो गया, एक ही ओर हो गए मुस्लिम, एक ही ओर हो गए यहूदी, ठीक है।
तो जाहिर सी बात है कि इनकी जो रहने का जो क्षेत्रफल है वो अधिक है, ठीक है, मतलब इनका देश थोड़ा सा बड़ा भी है, इनका कम है, ठीक है। तो अब ये आता है कि देखिए पहले तो यही फिलिस्तीन का ही देश था, अब उसमें यह क्या आ गया, इसराइल भी आ गया। अब क्या हुआ, जब फ़िलिस्तीन के लोगों ने आ, समझा कि ये हमारे देश में ही आकर मतलब हमसे ही हमारी चीज़ों को ले रहे हैं। अभी के हालात ये हैं कि जो इनको पानी भी पीना होता है, पानी के लिए, बिजली के लिए, या आपको इस देश से दूसरे देश में जाना है पढ़ने के लिए, अदर कोई भी चीज़ करने के लिए, तो आपको क्या करना होगा, इस फ़िलिस्तीन को इसराइल का सपोर्ट चाहिए, इसराइल से परमिशन लेना पड़ता था, ठीक है। तो ये सह रहे थे फ़िलिस्तीन वाले। फिर से इन्होंने क्या किया, तो इन्होंने फ़िलिस्तीन ने फिर से इसराइल से, इसराइल पर फिर से जब इनको पता चला कि मतलब इनको लगा कि हाँ जैसा नहीं होता है, अभी मैं एग्जांपल से अपने देश के बारे में बताऊंगा, तो ये क्या कि इन पर आक्रमण कर रहे हैं, अब कह रहे हैं कि जो हमारा है वो हमारा होना चाहिए, ठीक है, तो ये आक्रमण कर रहे हैं। अब आता है ये बात कि देखिए ये कहानी सेम टू सेम इंडिया आ, आ, जो अंग्रेज़ हैं, ठीक है, मतलब हमारा जो भारत देश है, जैसे अंग्रेज़ आए थे हमारे देश पर आक्रमण किए थे, ठीक है, वो धीरे धीरे आए, बिजनेस करने के लिए आए थे, वो पूरा इंडिया अपना हाथ हथियाने लगे, ठीक है। तो उस समय पर बहुत सारा मतलब जो चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, सभी ने मिलकर जो अंग्रेज़ हैं उनको भगाया, ठीक है, जिसमें से बहुत महान महान पुरुष हैं, महात्मा गांधी जी हैं, ठीक है, उसके बाद चंद्रशेखर आज़ाद जी हैं, भगत सिंह जी हैं, ठीक है, तो ऐसे ही बहुत सारे, ठीक है, वो सभी ने मिलकर इनको भगाया था, ठीक है, अंग्रेज़ों को। वैसे ही अब ये चाह रहे हैं कि सर इनको भगा दिया जाए क्योंकि ये हमारा देश है, ठीक है। तो मैं आप पे छोड़ता हूँ कि क्या इनको सच में भगाना चाहिए, ठीक है, इनका देश है, तो क्या जब ये, अब बताइए इनको, इनको जैसे पानी पीना होता है ना, तो इनसे परमिशन लेना पड़ता है। ये कहते हैं पानी बिजली, अभी तो युद्ध के दौरान इन्होंने क्या किया है, पूरा कनेक्शन ही कट कर दिया है, खाने पीने कुछ भी नहीं दे रहे हैं इन लोगों को, ठीक है। तो ये सब हालात हैं, तो आपको फैसला करना है कि कौन सही है। अगर बात करें कि कौन हमारे देश में कौन किसको सपोर्ट कर रहा है, तो देखिए जो हमारे देश के प्रधानमंत्री जी हैं, जो मोदी जी हैं, उन्होंने इसराइल का सपोर्ट किया है, ठीक है, और फ़िलिस्तीन का नहीं किए हैं, ठीक है। अदर जो हम, मुझे पार्टियों से मतलब नहीं है कि कौन किसका सपोर्ट कर रहा है, प्रधानमंत्री जो हैं वो सपोर्ट किसका कर रहे हैं ये इंपॉर्टेंट है, तो इसराइल का सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो अब ये बात आती है इसराइल का सपोर्ट कर रहे हैं, और इससे पहले जो प्रधानमंत्री हुए थे, कोई भी प्रधानमंत्री ऐसा नहीं है जो इसराइल का सपोर्ट किया है, कोई भी नहीं है। चाहे मतलब मोदी जी बीजेपी पार्टी से हैं, तो मोदी जी के अलावा, ठीक है, तो कोई भी, जैसे अटल बिहारी वाजपेयी जी हो गए, उन्होंने भी सपोर्ट कभी भी इसराइल का नहीं दिया था, फ़िलिस्तीन का सपोर्ट कर रहे थे, क्योंकि वो कह रहे थे कि इनका देश है, इनको मिलना चाहिए अपना अधिकार, ठीक है। तो क्या इनका अधिकार मांगना गलत है, यह आपको फैसला करना है, ठीक है, मैं इस पर कुछ नहीं कहूँगा। तो जैसे अटल बिहारी वाजपेयी जी हो गए, मनमोहन सिंह जी हो गए, मतलब कोई भी नहीं किया है, केवल मोदी जी ही ने किया है इसराइल का इस बार, और वो भी क्यों, तो देखिए एक आ, कहा जा रहा है ये कि जो क्या हुआ था, आ, एक युद्ध हुआ था, ठीक है, तो उस युद्ध में इसराइल ने हमारा सपोर्ट किया था, ठीक है। तो उस युद्ध में सपोर्ट करने के कारण आज इनका सपोर्ट कर रहे हैं मोदी जी, ठीक है। तो ये क्या सही है क्या गलत है, ये आपको फैसला करना है। तो मैंने तो आपको बता दिया कि ऐसी ऐसी बातें हैं, ठीक है। बट मैं आपसे ये कहना चाहूँगा, क्या इनके देश में ये घुस गए, फिर से कब्जा कर लिए, तो क्या समय आने पर क्या ये अपना अधिकार नहीं मांगना चाहिए, या मांगना चाहिए या नहीं मांगना चाहिए, ये आपके ऊपर है। यही बात है इनमें, ये अपना अधिकार फिर से मांग रहे हैं कि मुझे जो है वो मेरा चाहिए, मुझे चाहिए, आप लोग रहिए, ठीक है। परंतु जितना तो है, अब हर चीज़ के लिए परमिशन लेना, हर चीज़ों के पानी के लिए, बिजली के, तो ये मुझे नहीं चाहिए, तो इनके लिए ये युद्ध कर रहे हैं। तो क्या ये सही है क्या ये गलत है, आप आ, बताइएगा। परंतु आ, मेरा जो राय सुनना चाहते हैं, देखिए मैं खुल के तो नहीं कह सकता कि मैं इनके साथ हूँ या इनके साथ हूँ, क्योंकि देखिए जो बहुत से ऐसे स्टूडेंट होंगे जो इसराइल का सपोर्ट कर रहे होंगे, बहुत से ऐसे होंगे जो फ़िलिस्तीन का सपोर्ट कर रहे होंगे, बट मैं खुल के तो नहीं कह सकता। बट हाँ, मैं इतना कहूँगा कि देखिए जैसे अंग्रेज़ों ने किया है, सेम टू सेम हालत इस समय इसराइल कर रहा है, ठीक है। तो क्या जिस प्रकार हमने अपने देश को क्या किया था, हमने अपने देश से अंग्रेज़ों को निकाला था, वैसे ही आज ये प्रयास कर रहे हैं फ़िलिस्तीन कि फ़िलिस्तीन कर रहा है कि इसराइल को कम से कम जितना हमारा चाहिए उतना तो कम से कम मिले, तो ये इस समय भगा रहा है। तो क्या ये गलत है? ठीक है, अगर ये गलत है तो वास्तविकता में, रियलिटी में यही भी है कि हम भी लोग गलत हैं। अगर हम लोगों ने अंग्रेज़ को भगाया, अगर हम लोगों ने सही है, तो मुझे कहने में कोई दो राय नहीं है कि ये भी लोग अपनी जगह पर सही हैं, ठीक है। तो अदरवाइज़ आपका जो राय है वो बताइएगा, ठीक है। आ, दिल पे नहीं लेना है, ठीक है। अगर आप किसी का सपोर्ट कर रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है, मुझे जो सही लगा वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। ये वीडियो बनाने का मेरा ये मकसद नहीं था कि किसी को दुख पहुंचाना, ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। जो सही है वो हमने बता दिया। अदरवाइज आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप किसका सपोर्ट करना चाहते हैं, सत्य का सपोर्ट करना चाहते हैं या किसका आप सपोर्ट करना चाहते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज आप चिंता नहीं करना है, ठीक है। आपको वीडियो मिलेगा तो आप वहां से पढ़ाई कर लीजिए, अभी आपको वीडियो अपलोड होगा, ठीक है, निश्चिंत रहना है। तो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।